पाठ ग्यारह। बहादुर ममता, सत्य पर आधारित कथा। ममता दलाई सात साल की थी। वह मम्मी पापा और बड़ी बहन असंती के साथ ओडिशा के बनकल गाँव में रहती थी। ममता के घर के पास ही एक तालाब था, जहाँ अक्सर बच्चे नहाने व उछल कूद करने जाते थे। अप्रैल 2017 में ममता भी अपनी बहन के साथ तालाब में नहाने के लिए गई। वैसे तो दोनों बहनें रोज वहाँ जाती थीं और खूब मस्ती करती थीं, लेकिन उस दिन जब ममता की बहन असंती तालाब में घुसी तो उसे अपने पैरों के पास कुछ खुरदुरी चीज महसूस हुई। जब तक वह कुछ समझ पाती, एक बड़े से मगरमच्छ ने उस पर हमला बोल दिया। मगरमच्छ ने उसका एक हाथ अपने जबड़े में फंसा लिया था। असंती बुरी तरह डर गई और जोर-जोर से चिल्लाने लगी। ऐसा भयानक नजारा देखकर ममता हैरान रह गई। पहले तो उसे कुछ समझ नहीं आया कि वो क्या करे, लेकिन बाद में उसने हिम्मत दिखाकर असंती का हाथ कसकर पकड़ा और अपनी ओर खींचने लगी। उसे इस बात का बिल्कुल डर नहीं था कि कहीं मगरमच्छ असंती के साथ-साथ उस पर भी हमला न कर दे। वह मगरमच्छ से असंती को छुड़ाने में लगी थी। एक तरफ मगरमच्छ और दूसरी तरफ ममता। असंती को दोनों अपनी-अपनी ओर खींच रहे थे। काफी समय तक यही चलता रहा। ममता मदद के लिए लगातार जोर-जोर से चिल्ला भी रही थी। तभी वहाँ से गुजरते कुछ लोगों ने चिल्लाने की आवाज सुनी तो वे उसकी तरफ दौड़ कर आए। तब तक मगरमच्छ ममता की बहादुरी के आगे घुटने टेक चुका था। मगरमच्छ ने असंती का हाथ छोड़ दिया। लोगों ने जब ये दृश्य देखा तो हैरान रह गए। असंती को तुरंत पास के अस्पताल ले जाकर उसकी मरहम पट्टी करवाई गई। जब ममता के माता-पिता को अपनी बच्ची की बहादुरी के बारे में पता चला तो लोगों के साथ-साथ उन्होंने ममता की खूब तारीफ की। ममता का नाम राष्ट्रीय वीरता पुरस्कार के लिए भेजा गया। 26 जनवरी 2018 को गणतंत्र दिवस के अवसर पर प्रधानमंत्री ने ममता की बहादुरी के लिए उसे राष्ट्रीय वीरता पुरस्कार से सम्मानित किया। संदेश, हमें डरना नहीं चाहिए, बल्कि हिम्मत और बहादुरी से काम करना चाहिए।